Hello friends, welcome to CodeMeta channel. इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरीके से हम करंट nav link को हम highlight कर सकते हैं या फिर उसके ऊपर कलर अप्लाइड कर सकते हैं, या अगर हमें चेक करना है कि करंट nav link एग्जिस्ट करता है, एक्टिव है कि नहीं उस चीज़ को, तो किस तरीके से करते हैं उसके लिए चलते हैं हम हमारे कोड एडिटर में। यहाँ पे हम क्या देखते हैं कि हमारे पास जो फाइल थी उसके अंदर हमने क्या यूज़ किया था, लिंक यूज़ किए थे। इस केस में क्या होता है कि अगर हम हमारे ब्राउज़र में जाएं और हमारे कोड को देखें, पेज को, तो यहाँ पे अगर किसी भी पेज को हम क्लिक करते हैं तो वो अपना सेक्शन तो components तो चेंज करता है, बट अगर इंस्पेक्ट एलिमेंट के थ्रू हम अगर इसको देखेंगे menu को, तो यहाँ पे हमें कोई क्लास नहीं मिल रही। इसके लिए हमें क्या करना होता है कि हमें nav link का यूज़ करना होता है। अब वो nav link use कैसे होता है उसके लिए चलते हैं हम हमारे कोड एडिटर में। यहाँ पे हम क्या करते हैं, जो हमने लिंक लिया है इसके जगह पे हमको क्या यूज़ करना होगा, nav link use करना होगा। कैसे, कंट्रोल के साथ आपने डी दबाया, कंट्रोल डी कंट्रोल डी, तो ये जितने भी लिंक होगा उन सबको highlight कर देगा। ठीक है, अब क्या किया हमने, इसको नेव और लिंक लिखा हमने। ठीक है, nav link ये यहाँ पे भी आ गया। ओके, ये यहाँ से हमने गेट कर लिया। सेव करते हैं एक बार। ठीक है, हमें बोला लिंक नॉट डिफाइन, ये कहाँ पे आया है लिंक नॉट डिफाइन, यहाँ पे लास्ट वाले में, तो हम यहाँ भूल गए, एक बार यहाँ पे भी डाल देते हैं इसको। ठीक है, ये आ गया हमारा। अब क्या करते हैं, हम वापस चलते हैं हमारे ब्राउज़र में, हम क्या देखते हैं कि अब क्या चेंजेस हमें देखने को मिलते हैं। हमने देखा कि हमारे पास कोई चेंजेस नहीं है। जस्ट क्या आया कि जब भी हम किसी को क्लिक कर रहे हैं, किसी भी menu को देखो हम क्लिक कर रहे हैं, तो हमारे इंस्पेक्ट एलिमेंट में क्या हो रहा है, यहाँ पे क्लासेस चेंज हो रही है। देखो क्लास यहाँ पे ब्लैंक आ रही है menu की जगह। अगर हम कॉन्टैक्ट अस को ओपन करें अब, तो कॉन्टैक्ट अस पे हमारी क्लास ब्लैंक है, हमारा क्या है रेसिपी, यानी ये वाला menu ओपन है। रेसिपी में चलते यहाँ पे एक्टिव क्लास आ गई। तो जिस भी menu को हमने क्लिक किया वहाँ पे हमारी एक्टिव क्लास आ गई। देखो कंटिन्यू चेंजेस हो रहे हैं। ठीक है, अगर आप इंस्पेक्ट एलिमेंट में देख रहे हो तो। अब सपोज़ हमें यहाँ पे क्लास में अगर हमें कोई चेंजेस करने हैं तो हम क्या कर सकते हैं, कुछ और भी चीज़ देख सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं कि जब हम हमारे कोड एडिटर में चलते हैं और यहाँ पे अब हम क्या कहते हैं कि हमारे पास स्पेशल हमें कोई स्टाइल का यूज़ करना है।
हमें स्टाइल का यूज़ करना है। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, इस तरीके से लिखते हैं। यहाँ पे क्लास नेम की जगह आप क्या लिख दो, स्टाइल लिख दो। ये क्या करेगा, यहाँ पे स्टाइल के अंदर जो इज़ एक्टिव नाम की चीज़ होती है, ये चेक करता है कि वो एक्टिव है कि नहीं है सिचुएशन। अगर यहाँ पे एक्टिव होगी तो हमें मिल जाएगी, अदरवाइज़ नहीं मिलेगी। अगर हम इसे कंट्रोल जेड करके वापस क्लास नेम लिखें और सेव करें तो देखते हैं हमारे पास क्या होता है, हमारे पास क्या सिचुएशन होती है यहाँ पे। यहाँ आए हम, हमने रिलोड कर लिया, रेसिपी को क्लिक करते हैं और इंस्पेक्ट एलिमेंट करते हैं इसको। ठीक है, हमारे पास क्या है, अभी भी एक्टिव आ रहा है, कोई स्पेशल पेज चेंज नहीं हो रहा है। देखो यहाँ पे हमारे पास कुछ भी स्पेशली चेंज नहीं हो रहा। ठीक है, लेकिन जब हम उसको स्टाइल लिखेंगे तो वहाँ पे चेंजेस हमें मिल जाएंगे। किस तरीके से, यहाँ चलते हैं हम, स्टाइल मिलेगा इज़ एक्टिव है तो इसको हमें ऊपर डिफाइन करना पड़ेगा, इज़ एक्टिव को हमें style equal to is active. Okay, यहाँ पे क्या हो गया, चेंजेस आ गए हैं। देखो react ने अपने फिर चेंज कर दी है, जो भी लेटेस्ट वर्जन इंस्टॉल किया है उसके अंदर उसने क्या किया, इनलाइन स्टाइलिंग को हटा दिया है, तो हम इसको यूज़ ही नहीं कर सकते इस मेथड को। ठीक है, तो हमने क्या देखा कि हमारे पास क्या रह गया, एक्टिव क्लास वाला मेथड रह गया जो हमने अभी अभी सीखा है। तो लेटेस्ट वर्जन का आप ध्यान रखिएगा कि आप कौन सा react यूज़ कर रहे हो, वो चीज़ वहाँ पे अप्लाई हो रही है कि नहीं हो रही, उसका हमें ध्यान रखना होगा। ठीक है, तो अब जैसे ये एक्टिव क्लास आई तो हम इस एक्टिव क्लास का यूज़ करके हम क्या करते हैं, हमारी स्टाइल सी एस एस आ गई, ऐप सी एस एस में चलते हैं। यहाँ पे हम डॉट ए डॉट एक्टिव कर देते हैं। अगर ये एक्टिव है तो इसका कलर हम क्या कर देते हैं, रेड कर देते हैं। ठीक है, बाकी हम कोई चेंज नहीं करेंगे। इसको सेव करते हैं, ये कंपाइल हो रहा है जब तक। ठीक है, चलते हैं हम हमारे ब्राउज़र में, देखते हैं कि क्या होगा। जो एक्टिव होगा वो menu क्या हो जाना चाहिए, रेड कलर का हो जाना चाहिए। अभी हमारी कंपाइलिंग चल रही है। ठीक है, देखो हो गया। अब जो भी menu एक्टिव है वो हमारा रेड हो गया। तो इस तरीके से हम नेव जो लिंक होता है उसका यूज़ करते हैं। लिंक और nav link में आपको डिफरेंस पता चल गया होगा कि क्या होता है इसका। ठीक है, तो होप दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, साथ ही साथ CodeMeta चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें।